नमस्कार दोस्तों, कहते हैं प्रकृति ने जार्खन के धर्ती को बड़े फूर्शत से सवा रहा है गिरी डी की सबसे उची चोटी पारसनात की बात करें या चतरा अश्थित मनोरम छटा को भी खेड़ती तमासिन जल परपात की या फिर कोडर्मा अश्थित चंचाल पहाड की, उसूरत वादियों में बसा चंचालनी धाम की इस तरह के सेखडो मनोरम अस्थलों ने जार्खन की धर्ती को अनुपम भेड़ दिये यही वाज़ा है कि हर साल यहां देश और वीदेश से लाकों की संख्या में परियाटक पहुंचते हैं आज हम ऐसे ही एक बेहाद आकरसंग मनमोहन जल परपात के बारे में बात करने जा रहे हैं यह है जार्खन की राजधानी रांची से 48 किलोमीटर दूर परिस्तित हुन्डू वाटर फॉल जो अपनी खुबसूरती के लिए जार्खनी नहीं देश बर में परसीद है आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले है हुन्डू फॉल की महतु क्या है हुन्डू फॉल कैसे पहुँचे हुन्डू फॉल की परवेश सूल की कितना है हुन्रू फॉल में सुवी धाएं क्या क्या है वाँ खाने पीने की क्या वास्ता है हुन्रू फॉल जाने के सबसे अच्छा समय कौन सा है हुन्रू फॉल में कौन कौन सी सावधानिया वरतनी पड़ती है चता हुन्रू फॉल को देखने का समय कौन सी है तो दोस्तो यह सब जानने के लिए वीडियो में अंतक बने रहें और अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लिज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें तो दोस्तो चलिए बीना देर किये वीडियो को प्रारम करते हैं दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं हुन्डू फॉल कैसे पहुँचे तो आपको बता दे कि हुन्डू फॉल ट्रेन से जाने के लिए आपको रांची जक्सन पहुँचकर हुन्डू फॉल के लिए टेक्सी या बस लेनी होगी रांची जक्सन से हुन्रू फॉल लगबग 40 किलोमेटर दूर इस्ती थे आप एमेजोन से किफायती कीमत पर ट्रेन की टिकट बूक कर सकते हैं और अगर आप फ्लाइट से हुन्रू फॉल जाते हैं तो रांची के बिर्सा मुंडा पार्क हवाई अड़ा पहुँच कर वहाँ से टेक्सी द्वारा पहुँच सकते हैं बिर्सा मुंडा हवाई अड़े से हुन्रू फॉल लगबग 47 किलोमेटर दूर इस्तीत है दोस्तो आप बात करते हैं हुन्रू वाटर फॉल की महत्यों के बारे में हुन्रू वाटर फॉल सौर नर्रेखा नदी पर इस्तीत बहुत खुबसूरत जल परपात है सौर नर्रेखा दामोदर नदी के बाद जारकंड की दूसरी सबसे लंबी नदी है यह जहरकन का दूसरा सबसे उच्छा वाटरफॉल है इसकी उच्छा या 90 मीटर यानि 321 फीट है बीहड जंगलों के बीच इस्तित या जल परपात देखने में बहुत ही मनोरम लगता है इसके आसपास इस्तित चोटे चोटे पहाड़ियां इसे बहुत खुबसूरत बनाते हैं यहां सीडियों के सहारे जल परपात के एकदम निकट पहुचा जा सकता है अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि इस जल परपात की परवेश सुल्ख क्या है तो आपको बता दे कि हुंडरू वाटर फॉल परियाटक अस्तिल की देखरे की जिमेवारी जहरकन टूरिज्म डेवलोपमेंट पॉर्परेशन लिमिटेड राची दौरा किया जा रहा है अता इस परियाटक अस्तिल के विकासे तूर रख रखाव की खर्च के लिए परतेक वेक्ती से 25 रूपय परवेश सुल्ख लिया जाता है इससे यहाँ आने वाले परियाटकों कोई वाहन सुरच्छित रहते हैं आईए अब हम जानते हैं हुन्डू फॉल में खाने पीने की व्यस्ता क्या है दोस्तो हुन्डू फॉल के आसपास खाने पीने की पूरी सुईधायें रखी गई है यहाँ पर कई ऐसे दुकाने हैं जहां से पानी की बोतले या अनखात सामगरी खरीद सकते हैं परियाटकों की सुईधा एतु हुन्डू फॉल के नजदिक 740 सीड़ियां बनाई गई है जिसके सहारे परियाटक आसानी से हुन्डू फॉल का विहंगम द्रिश का आनद ले सकते हैं और तो और इनी सीडियों के आसपास जगा जगा चोटे चोटे दुकाने लगे हुए रहते हैं जहां कारीगर लकडी के बने कई परकार के खिलोनों को तयार करते हैं और विक्री एतु सजा कर रखते हैं जो भी परियाटक यहां आते हैं इन खिलोनों को बड़े ही चाव से खरीदते हैं और इसे खरीद कर अपने घर ले जाते हैं पूरे छेत्र को स्वाचर सुरचित रखने के लिए जगा जगा पर डस्ट विन रखे गए हैं ताकि कूडे करकट को डस्ट विन में डाला जा सके हुन्डू फॉल को उपर से देखने के लिए एक रोपुवे बनाया गया है इसके सहारे वेक्ति उपर से हुन्डू फॉल की अदबुद द्रिश को देख सकते हैं इसके लिए परतेक वेक्ति सुल्क 300 रुप्या रखा गया है इसका उपयोग खतरनाक हो सकता है इसलिए इसके उपयोग है तो दिसा निर्देश का पालन करना होता है और कुछ गंभीर बिमारी से ग्रस्त लोग भी इसका उपयोग नहीं कर सकती है दोस्तो अब बात करते हैं हुन्डू फॉल देखने की टाइमिंग के बारे में हुन्डू फॉल देखने है तो आठ बजे सुबा से साम साड़े चार बजे तक समय निधारित किया गया है इसी बीच गेट खुला रहता है उसके बाद साम पांच बजे तक सभी को हुन्डू फॉल से निकल जाना होता है चलिए अब बात करते हैं इस यात्रा की सबसे उचित मौसम के बारे में तो आपको बता दे कि इस पर्याटक अस्थाल पर वर्षा रित्यू को छोड़कर सालों फर यात्रा की जा सकती है परुंतु सबसे उप्यूक्त मौसम अक्टूर से मार्च के बीच होता है क्योंकि इस महीने में बर्षात और गर्मी की समस्या नहीं रहती जिससे ना किबाड की समस्या रहती है और ना अधिक गर्मी की पुरा द्रिश अध्भूत और मनोरम लगता है लगबक सौ मीटर की खाई से घाटी का ना जारा मात्र मुग्द कर देने वाला होता है कलकल बहती नदी की धारा हमें या बताती है कि हमसे बढ़कर कोई संगीत नहीं और उचाई से गिर्दी पानी की धारा हमें बताती है कि प्रकिती से बढ़कर कोई कलाकार नहीं इस अध्भूत शाटा को जो भी देखा वो भाव विवर हो गया तो अब देर किस बात की मन में ठानिये इरादा बनाईए और पहुंच जाईए परिवार संग हुन्डू फॉल तो दोस्तों ये रही हुन्डू वाटरफॉल की संपून जानकारी अगर मेरे दिये हुए जानकारी से जराशी भी साहता मिली हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा ताकि मैं इसी तरह की नए नए वीडियो अपडेट करता रहूँ धन् क्यों जए में सब्सक्राइब काईब उगर में गॉड़ का दो यह जपूआ है और में जानकारी साहता वाटरफ।